आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर समझेंगे uterine fibroids के बारे में कि एक्चुअल में uterine fibroids क्या होते हैं, कौन कौन से ऐसे Causes होते हैं, कौन कौन ऐसे रिस्क फैक्टर होते हैं जो uterine fibroids को कॉज करते हैं, और यहाँ पर uterine fibroids के कंडीशन में क्या क्या Symptoms देखने को मिलते हैं, कैसे इसको डायग्नोज किया जाता है, क्या इसमें ट्रीटमेंट है, क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड किया जाता है, ये सारा कुछ बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में डिस्कस करेंगे। सो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। सबसे पहले यहाँ पर ये समझ लेते हैं कि एक्चुअल में uterine fibroids क्या होता है। गाइस, जो uterine fibroids होते हैं ये यूट्रस के टिश्यूज़ द्वारा ओरिजिनेट होता है। जो यूट्रस के टिश्यूज़ होते हैं उसमें एबनॉर्मल ग्रोथ होने लगती है या फिर एबनॉर्मल ग्रोथ हो जाती है, जिसके कारण यहाँ पर uterine fibroids देखने को मिलते हैं। ये जो uterine fibroids होती है ये एक टाइप के बेनाइन ट्यूमर होता है। बेनाइन ट्यूमर का मतलब ये जो ट्यूमर होता है नॉन कैंसरस होता है। नेक्स्ट गाइज, यहाँ पर जो uterine fibroids है ये 40 ईयर की फीमेल्स में 40% फीमेल्स में देखने को मिलता है। नेक्स्ट गाइज, यहाँ पर uterine fibroids का जैसा कि यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, जो uterine fibroids होता है ये एक्चुअली फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू का बना हुआ होता है। जो यूट्रस के अंदर फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू होता है उसमें एबनॉर्मल ग्रोथ होने लगती है, या फिर कह सकते हैं फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू की ओवर ग्रोथ हो जाती है, जिसके कारण यहाँ पर यूटेराइन फाइब्रॉइड देखने को मिलता है। गाइस, यहाँ पर जो uterine fibroids है ये मोस्ट कॉमनली फीमेल्स में चाइल्ड बियरिंग एज में देखने को मिलता है। और यहाँ पर जो uterine fibroids होता है इसकी स्लो ग्रोथ होती है और इरेगुलर शेप का होता है और ये नॉन कैंसरस होता है। नेक्स्ट यहाँ पर अगर uterine fibroids के साइज़ की बात करें तो जो यूटेराइन फाइब्रॉइड है ये स्मॉल साइज़ का भी हो सकता है, मीडियम साइज़ का भी हो सकता है और uterine fibroid लार्ज साइज़ का भी हो सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं Causes की, रिस्क फैक्टर्स की। कौन कौन से ऐसे Causes हैं, कौन कौन ऐसे रिस्क फैक्टर हैं जो यूटेराइन फाइब्रॉइड को कॉज करते हैं। कैसे यहाँ पर अगर Causes की बात की जाए तो यहाँ पर जो फर्स्ट कॉज है वो है एस्ट्रोजन हार्मोन। जो एस्ट्रोजन हार्मोन होता है ये नेचुरली बॉडी के अंदर प्रोड्यूस होता है, जिसके इन्फ्लुएंस के कारण, स्टिमुलेशन के कारण uterine fibroid देखने को मिलता है। नेक्स्ट जो यहाँ पर कॉज है वो है जेनेटिक एबनॉर्मलिटीज़। कई सारी ऐसी जेनेटिक एबनॉर्मलिटीज़ के कारण भी यहाँ पर यूटेराइन फाइब्रॉइड हो सकता है। नेक्स्ट जो यहाँ पर कॉज है वो है अल्ट्रेशन ऑफ ग्रोथ फैक्टर। अगर यहाँ पर किसी फीमेल के अंदर अल्ट्रेशन ऑफ ग्रोथ फैक्टर होता है, ग्रोथ फैक्टर्स में कोई अल्ट्रेशन आता है जिसके कारण भी यहाँ पर यूटेराइन फाइब्रॉइड हो सकता है। नेक्स्ट जो यहाँ पर कॉज है वो है वास्कुलर प्रॉब्लम। अगर यहाँ पर फीमेल के अंदर कोई वास्कुलर प्रॉब्लम होती, वास्कुलर प्रॉब्लम का मतलब जो जो यूट्रस के अंदर जो वेन्स हैं, जो आर्टरीज हैं, उनमें अगर कोई किसी भी टाइप की प्रॉब्लम आती है तो उसके कारण भी यहाँ पर यूटेराइन फाइब्रॉइड हो सकता है। नेक्स्ट जो यहाँ पर कॉज है, जो रिस्क फैक्टर है, वो है ओवरवेट और ओबेसिटी। जो ऐसी फीमेल हैं जिन जिनमें ओवरवेट है या फिर ओबेसिटी है तो उस कंडीशन में भी यहाँ पर यूटेराइन फाइब्रॉइड देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट जो यहाँ पर कॉज है वो है एज। एज से रिलेटेड भी यहाँ पर रिस्क फैक्टर है कि यूटेराइन फाइब्रॉइड हो सकता है। जो थर्टी ईयर के ऊपर की फीमेल होती हैं उनमें रिस्क होता है कि यूटेराइन फाइब्रॉइड देखने को मिलता है। नेक्स्ट जो यहाँ पर कॉज है वो है हेरिडिटरी। हेरिडिटरी का मतलब यहाँ पर कोई जेनेटिक प्रॉब्लम के कारण भी यहाँ पर यूटेराइन फाइब्रॉइड हो सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं हम Symptoms की कि uterine fibroids के कंडीशन में क्या क्या Symptoms देखने को मिलते हैं। गाइस अगर यहाँ पर Symptoms की बात करें तो uterine fibroids के कंडीशन में कोई भी Symptoms देखने को नहीं मिलते हैं। Uterine fibroids जो है ये एक असिम्टोमेटिक कंडीशन है। अगर यहाँ पर बात करें Symptoms की तो सीवियर कंडीशन में लोकेशन के बेस पर यहाँ पर Symptoms देखने को मिलते हैं। अगर uterine fibroids ब्लैडर रीजन में है तो उस कंडीशन में यूरिनरी सिस्टम से रिलेटेड प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। अगर जो यूटेराइन फाइब्रॉइड है है वो यूट्रस में है तो तो उस कंडीशन में मेंस्ट्रुअल पीरियड से रिलेटेड प्रॉब्लम देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट यहाँ पर कुछ कॉमन साइन और Symptoms हैं, जैसे कि फीमेल में एब्डोमिनल पेन देखने को मिलेगा। एब्डोमिनल पेन के साथ साथ यहाँ पर पेल्विक रीजन में भी पेन देखने को मिलेगा और यहाँ पर जो पेन है वो फीमेल के बैक साइड में देखने को मिलेगा। और यहाँ पर नेक्स्ट जो Symptoms हैं उसमें क्या होगा कि जो फीमेल होगी उसमें हैवी ब्लीडिंग देखने को मिलेगी ड्यूरिंग मेंस्ट्रुअल साइकिल। और नेक्स्ट यहाँ पर जो फीमेल होगी उसमें सीवियर पेन देखने को मिलेगा ड्यूरिंग मेंस्ट्रुएशन। नेक्स्ट यहाँ पर जो Symptoms हैं उसमें जो फीमेल होगी उसमें पेनफुल बाउल मूवमेंट देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर जो फीमेल होगी उसमें पेन देखने को मिलेगा ड्यूरिंग इंटरकोर्स और यहाँ पर उसमें कुछ प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेशन भी देखने को मिल सकते हैं जैसे कि मिसकैरेज। नेक्स्ट यहाँ पर जो फीमेल होगी उसमें कुछ यूरिनरी प्रॉब्लम भी देखने को मिल सकती हैं जैसे कि difficulty in urination. So guys ये कुछ Symptoms हैं जो आपको uterine fibroids की कंडीशन में एक फीमेल में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं डायग्नोस्टिक टेस्ट की। कौन कौन से ऐसे डायग्नोस्टिक टेस्ट हैं जिनसे हम यूटेराइन फाइब्रॉइड को डायग्नोस करते हैं। गाइस यहाँ पर अगर डायग्नोस्टिक टेस्ट की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर जो फर्स्ट होगा उसमें फीमेल में पेल्विक एग्जामिनेशन करते हैं। पेल्विक एग्जामिनेशन के थ्रू भी यहाँ पर यूटेराइन फाइब्रॉइड को डायग्नोस कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो फीमेल होगी उसमें पेल्विक अल्ट्रासाउंड करवाते हैं। जो पेल्विक अल्ट्रासाउंड है ये सबसे बेस्ट डायग्नोस्टिक टेस्ट है यूटेराइन फाइब्रॉइड को डायग्नोस करने के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर जो टेस्ट है वो है सीटी स्कैन और एमआरआई। अगर यहाँ पर जो यूटेराइन फाइब्रॉइड है वो स्मॉल साइज स्मॉल साइज का है, अल्ट्रासाउंड से पता नहीं लगता है, तो उस कंडीशन में यहाँ पर सीटी स्कैन और एमआरआई जैसी इमेजिंग स्टडी भी करवाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो फीमेल होगी उसमें इंडोमेट्रियल बायोप्सी करते हैं। इंडोमेट्रियल बायोप्सी में क्या होता है कि जो यूट्रस होता है वहाँ से कुछ टिश्यूज़ निकाले जाते हैं, उन टिश्यूज़ का लैब में टेस्ट किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो फीमेल होगी उसमें कंप्लीट ब्लड टेस्ट करते हैं, मतलब सीबीसी करते हैं। लास्ट में यहाँ पर बात करते हैं ट्रीटमेंट की, मैनेजमेंट की, कि यूटेराइन फाइब्रॉइड्स के कंडीशन में क्या ट्रीटमेंट, क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड किया जाता है। अगर ट्रीटमेंट की बात करें तो जो यूटेराइन फाइब्रॉइड्स होता हैं ये कोई भी प्रॉब्लम को कॉज नहीं करते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है पेशेंट को। लेकिन यहाँ पर कभी-कभी यूटेराइन फाइब्रॉइड्स में ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। गाइस यहाँ पर अगर ट्रीटमेंट की बात करें तो यूटेराइन फाइब्रॉइड्स को ट्रीट करने के लिए कुछ हार्मोनल मेडिकेशन दी जाती हैं और सर्जरी परफॉर्म की जाती है। हार्मोनल मेडिकेशंस और सर्जिकल प्रोसीजर के थ्रू यूटेराइन फाइब्रॉइड्स को ट्रीट किया जाता है। अगर यहाँ पर मेडिकेशन की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर जो फीमेल होगी उसमें पेन मेडिकेशन प्रिस्क्राइब करते हैं। जो पेन मेडिकेशन होती हैं ये पेन को रिलीव करते हैं, क्योंकि यहाँ पर यूटेराइन फाइब्रॉइड्स के कंडीशन में बैक पेन और पेल्विक रीजन में पेन देखने को मिलता है। अगर पेन मेडिकेशन की बात करें तो जैसे कि non steroidal anti inflammatory drugs दिए जाते हैं, जैसे कि एसिटामिनोफेन, आइबुप्रोफेन, ये जो ड्रग्स होते हैं ये पेन को रिलीव करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो फीमेल होगी उसमें हार्मोनल थेरेपी देते हैं या फिर हार्मोनल मेडिकेशन प्रोवाइड करते हैं। गाइस यहाँ पर जो हार्मोनल मेडिकेशन होती हैं ये मेंस्ट्रुअल साइकिल को रेगुलेट करने का काम करती हैं। अगर हार्मोनल ड्रग्स की बात करें तो जैसे कि luteinizing hormone, releasing hormone. Next यहाँ पर जो हार्मोन ड्रग है वो है gonadotropin releasing hormone agonist. Next यहाँ पर कई बार कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स भी दी जाती हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर डानाजोल भी दिया जाता है। सो गाइस ये कुछ हार्मोनल ड्रग्स हैं जो यूटेराइन फाइब्रॉइड्स के कंडीशन में प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं सर्जिकल प्रोसीजर की, तो यहाँ पर कई सारी सर्जरीज भी परफॉर्म की जाती हैं, जैसे कि हिस्ट्रेक्टोमी। यहाँ पर सीवियर कंडीशन में यूटेराइन फाइब्रॉइड की सीवियर कंडीशन में हिस्ट्रेक्टोमी भी किया जाता है। हिस्ट्रेक्टोमी में क्या होता है कि जो फीमेल का यूट्रस होता है ये फुल्ली कट करके रिमूव कर दिया जाता है। इसके साथ साथ यूट्रस के साथ साथ यहाँ पर जो फिलोपियन ट्यूब होती है और जो ओवरी होती है उसको भी रिमूव कर दिया जाता है। नेक्स्ट गाइज यहाँ पर जो फीमेल होती है उसमें मायोमेक्टॉमी करते हैं। मायोमेक्टॉमी में क्या होता है कि जो यूटेराइन फाइब्रॉइड होता है उसको ही ओनली रिमूव करते हैं विदाउट हेल्दी टिश्यू। नेक्स्ट जो यहाँ पर सर्जिकल प्रोसीजर है वो है मायोलिसिस। मायोलिसिस में क्या होता है कि एक निडल के थ्रू इलेक्ट्रिक करंट को पास किया जाता है। इलेक्ट्रिक करंट को एक निडल के थ्रू पास किया जाता है जिससे जो यूटेराइन फाइब्रॉइड की ब्लड वेसल हैं उनको डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। जब यूटेराइन फाइब्रॉइड की ब्लड वेसल डिस्ट्रॉय हो जाती हैं, उसको ब्लड सप्लाई होना बंद हो जाता है, तो उस कंडीशन में जो यूटेराइन फाइब्रॉइड है वह ग्रो नहीं करता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो सर्जिकल प्रोसीजर है वो है इंडोमेट्रियल अब्लेशन। इंडोमेट्रियल अब्लेशन में क्या होता है कि जो यूट्रस की लाइनिंग होती है, जो यूट्रस की स्मूथ मसल की लाइनिंग बनी होती है, उस लाइनिंग को डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। गाइस यहाँ पर इलेक्ट्रिक करंट या फिर सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट की मदद से यूट्रस की लाइनिंग को डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है, जिसको बोलते हैं इंडोमेट्रियल अब्लेशन। सो गाइस ये था सर्जिकल मैनेजमेंट। आई होप आप लोग सारी चीज़ समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे ही हमारे चैनल पर इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मिलती रहती हैं। Thank you.